सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
आज का युवा सबसे ज़्यादा भ्रमित हो रहा है। माता पिता का सम्मान ना करना, अपने बड़ों की बात ना मानना, अपने भाई बहनों का सम्मान ना करना, गुरुओं का सम्मान ना करना, तो इस तरह के कई युवा हैं और ऐसे युवा लगातार निरंतर एक गलत दिशा में जा रहे हैं। तो ऐसे युवाओं के लिए आपका क्या संदेश होगा या ऐसे लोगों के लिए आपका क्या संदेश होगा?
सबसे ज़रूरी तो ये है कि एक गलती तो हमने पहले की है क्योंकि बच्चों को शुरुआत में ही हम ऐसे संस्कारों की तरफ नहीं लेकर गए, लेकिन अभी भी कोई वक्त ऐसा निकला नहीं है। अगर धीरे धीरे करके उनको प्रेरित करें, क्योंकि मन जो है कहीं भी जाकर किसी भी मंदिर में जाएं या किसी गुरुद्वारे में जाएं या किसी दिव्य ऐसे स्थान पर जाएं तो अपने आप शांत होता है, क्योंकि वहाँ सात्विक विचारधारा के लोग जुड़े होते हैं, तो जो उनकी वाइब्रेशन है वो बहुत बड़ा काम करती है। इसी प्रकार से एक दूसरा एक दूसरे को प्रेरित करें। जैसे कोई स्ट्रेस में है, ज़्यादातर बच्चे आज की डेट में स्ट्रेस में हैं, तो उनको प्रयास करें कि किसी संत के पास जाएं, कुछ इस प्रकार की पुस्तकों को पढ़ें, एक दूसरा एक दूसरे को प्रेरित करें, क्योंकि नवयुवक नवयुवकों की बात ज़्यादा मानते हैं, तो एक दूसरे को जब वो समझाएंगे तो धीरे धीरे करके वो प्रेरित होकर उस मार्ग की ओर चलेंगे। और जैसे आप इस योग की मार्ग, क्योंकि अभी तक और चीज़ों में भ्रमित हुए हैं, लेकिन योग का मार्ग अपने आप में दिव्य है और अपने आप में प्रकट करने वाला और सेल्फ रियलाइजेशन अर्थात स्वयं अनुभूति वाला दिव्य मार्ग है। तो जब स्वयं में अनुभूति होगी व्यक्ति को तो निश्चित रूप से ठहराव आएगा। उनको प्रेरित करें कि आप योग की ओर बढ़ें आगे। जैसे आप टूर करने के लिए जाते हैं, इसी प्रकार से टूर की बजाय ऐसा प्रयास करें कि कुछ इस तरह के सात्विक विचारधारा से जुड़ें जिसमें योग भी हो जाए, टूर भी हो जाए आपका, और आनंद भी हो जाए और खान पान भी व्यवस्थित हो जाए। तो इस प्रकार के कार्यक्रम के और स्वास्थ्य लाभ भी मिल जाए। तो उसी का हमारा प्रयास है कि हम आपको वहाँ स्वास्थ्य भी दे दें, आपके रोगों को भी हर लें और आपका टूर भी करा दें। बल्कि हम तो कहते हैं उसको ऑक्सीजन टूर कहें एक तरीके से, आपको वहाँ ऑक्सीजन की प्राप्ति हो जाए और आप जो है अपनी दिव्यता से भर जाएं, अपने आप को जानने लग जाएं और मन आपका स्थिर हो, ताकि आप दूसरों के लिए, समाज के लिए भी सहयोगी बने और अपने आप के लिए परिपक्व बने। जैसे अपने माता पिता की सेवा करना, ये हमारा दायित्व बनता है, क्योंकि अगर दायित्व नहीं निभाते हैं तो कल आने वाली जनरेशन भी हमारा उस दायित्व को नहीं निभाएगी और यही परंपराएं टूट रही हैं, तो उनका विघटन हो रहा है। उस समाज को विघटित होने से बचाने के लिए हमारा युवा वर्ग यदि आगे आता है तो इससे सुंदर काम नहीं हो सकता। अभी एक परंपरा बहुत सुंदर चल रही है, वो है गुरुद्वारों की। उनमें सेवा का भाव है और वो लोग नवयुवक भी लगे रहते हैं और बुजुर्ग भी लगे रहते हैं। इसी प्रकार से आप अपने मंदिरों में जाएं, थोड़ा थोड़ा वहाँ प्रयास करें, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करें जो भी हम समाज में दे सकते हैं। कई लोग ऐसे हैं कि जो कोई डॉक्टर है या कुछ है तो घंटे दो घंटे वो डॉक्टर के हिसाब से दें, कोई इंजीनियर है उसके हिसाब से कुछ दें वहाँ सहयोग।
मतलब पैसा ना दें लेकिन सहयोग दें। तो एक बैठने का स्थान बनाएं, अपनी परंपराओं से जुड़ें। हमारा इतिहास बहुत पुराना है, हमारे ऋषियों का चिंतन इतना अद्भुत है कि आज भी उन्होंने हमें बिलो कर मक्खन दिया है जिसको खाने में असमर्थ हैं हम। आज पूरा विश्व हमारे ऊपर लट्टू है सनातन धर्म के ऊपर। जिस सनातन की दिव्यता इतनी सुंदर हो, जो कहता हो प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, सबको शांति का मार्ग देता हो, हमारे ऋषियों का चिंतन इतना सुंदर था और आज भी उन्होंने परोस के हमें पुस्तकों के रूप में और इन चीज़ों के रूप में इतना दिया है कि यदि उसको हम जरा सा भी लेस मात्र भी थोड़ा थोड़ा करके भी अनुसरण कर लें तो हमारा दिव्य ज्ञान भी बढ़ेगा और आनंद से परिपूर्ण भी होंगे, स्ट्रेस भी खत्म होगा और अपने माता पिता और गुरुओं के प्रति श्रद्धा भी बढ़ेगी और जीवन भी कृतार्थ होगा। आप इस जीवन को अगर कल्याणकारी मार्ग में लगाते हुए अपने जीवन को सार्थक बना डालते हैं तो यही सार्थकता जीवन की है। अन्यथा जीवन में मिला क्या, आप भटकते हुए रोते पीटते फिर वापस चले गए, उसी निंद्रा में आपका जन्म हुआ और उसी निंद्रा में आप वापस फिर उस मरण की ओर चले गए, क्योंकि हम नींद में आते हैं और नींद में ही चले जाते हैं, जगने का समय तो हमें मिलता ही नहीं। और यदि हम जग गए तो जगने के बाद फिर क्या बात है, फिर तो ये जीवन दिव्यता से भर जाएगा। जैसे कहा गया है, बड़े भाग भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथन ही गावा। लेकिन बात तो कह दी कि सुर दुर्लभ है, देवताओं को भी दुर्लभ है ये जीवन, लेकिन महल में बैठा हुआ व्यक्ति भी रो रहा है तो उसको देखना होगा कि आखिर हमसे कहाँ त्रुटि हुई जिस कारण से हम महलों में बैठे हुए, सब पैसों के साथ में बैठे हुए और सुख सुविधाओं के बीच में बैठे हुए भी हम दुखी हैं, तो आखिर हमारा क्या छीना है। तो इसका चिंतन आपको ही करना होगा और उस चिंतन को जब आप कर लेंगे तो आप जागृत हो उठेंगे और जागृति ही हमारा मुख्य उद्देश्य है। अभी हम जगे ही नहीं हैं, अभी हम निंद्रा में हैं, जो भोग विलासता की वस्तुओं में पड़े हैं। अगर उनमें सुख होता तो फिर प्रत्येक व्यक्ति ले, ले लेता। जो आज पैसे में बैठा हुआ लेकिन उसके बावजूद भी वो गोली खाकर सो रहा है, तो आखिर उसके हाथ क्या लगा? क्योंकि उसके हाथ इसीलिए नहीं लगा क्योंकि वो जागृत नहीं है, सोया हुआ है।
जी।
इसीलिए जगना होगा। इस जागने के लिए मैं आपके लिए मंगल कामना करता हूँ, भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आपको इस मोह भरी जिंदगी से, इस पाप भरी जिंदगी से, इस दुख भरी जिंदगी से, इस कष्ट भरी जिंदगी से जगाए और आप अपने आप में परिपूर्ण हो, ज्ञानवान हो, आनंदित हो, सुख समृद्धि, ज्ञान और आनंद प्राप्त करें एवं अपने परिवार के लिए और समाज के लिए, इस राष्ट्र के लिए सुखदाई हो, आनंददायी हो, प्रेरणादायक हो, आपसे प्रेरित होकर लोग जीवन जिएं, ऐसे प्रेरणा के लायक बने।